नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और वीआईपी के सुप्रीमो mukesh sahani पर आज का दिन काफी ज्यादा भारी पड़ने वाला है। 2020 के समय mukesh sahani जब चुनाव संपन्न हुआ तो बिहार सरकार में मंत्री बने, एमएलसी बने, साथ ही साथ उनके चार विधायक हुआ करते थे विधानसभा में। लेकिन अब हालात कुछ ऐसे हो गए हैं कि mukesh sahani का पहले जो चार उनके पार्टी के विधायक थे वो उनसे छीन लिए बीजेपी ने, उसके बाद उन्हें मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर दिया गया और आज mukesh sahani का एमएलसी के तौर पर आखिरी दिन है, यानी कि अब वो एमएलसी भी नहीं रह जाएंगे। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के दौरान mukesh sahani ने एनडीए के साथ मिलकर चुनाव लड़ा। उस दौरान उन्हें 11 सीटें दी गई और बीजेपी ने यह भी कहा, यानी आश्वासन दिया कि इन 11 सीटों के अलावा उन्हें एक एमएलसी की सीट दी जाएगी। 2020 का जब चुनाव हुआ तो mukesh sahani खुद का जो चुनाव था, यानी सिमरी बख्तियारपुर से जो वो चुनाव लड़ रहे थे, वो अपनी सीट हार गए, लेकिन उनके विधायक के पैच, लेकिन उनकी पार्टी के चार सदस्य विधायक बनकर विधानसभा पहुंच गए। उसके बाद जब मंत्रालय का विस्तार हुआ तो mukesh sahani उसमें मंत्री भी बने और बीजेपी ने उन्हें डेढ़ साल के कार्यकाल पर एमएलसी बनाया। हालांकि शुरुआत में mukesh sahani उस सीट पर एमएलसी नहीं बनना चाहते थे, उन्हें राज्यपाल के कोटे से एक सीट मिलनी चाहिए जिसका कार्यकाल छह वर्ष का हो, लेकिन बीजेपी शायद mukesh sahani की रणनीति को आगे चलकर भांप गई थी और शायद इसीलिए उसने विनोद नारायण झा के विधायक बनने से जो सीट खाली हुई थी, जिसका कार्यकाल डेढ़ वर्ष का था, उस पर उन्हें एमएलसी बनाया। एमएलसी बन गए mukesh sahani, लेकिन आगे की राजनीति उनके लिए इतनी आसान नहीं थी। आगे जिस प्रकार से बीजेपी और वीआईपी के बीच में खटपट हुई, उसका खामियाजा तो mukesh sahani को भुगतना ही था। सबसे पहले बीजेपी ने उनके जो विधायक थे वो उनसे छीन लिए। उसके बाद बोचहां की सीट की लड़ाई को लेकर जिस प्रकार का हौवा बना, वहां पर भी mukesh sahani मार खा गए और उसके बाद उनका मंत्रालय भी छीना गया। और अब जो इकलौती एमएलसी की सीट बची थी mukesh sahani के पास, आज उसका भी अंत होने वाला है, यानी mukesh sahani आज से एमएलसी भी अब नहीं रहेंगे। आज उनका आखिरी दिन है। जो अन्य एमएलसी नए चुने गए हैं वो अपना शपथ ग्रहण कल यानी 22 जुलाई को करेंगे, लेकिन आज 21 जुलाई mukesh sahani के लिए काफ़ी भारी पड़ने वाला है, क्योंकि अब ना विधानसभा में और ना ही विधान परिषद में उनका कोई सदस्य रह जाएगा। mukesh sahani अपनी राजनीति को चमकाने की जरूर कोशिश कर रहे हैं, लगातार बिहार के हर जिलों में घूम रहे हैं और खासकर अपने समुदाय के लोगों को लगातार संबोधित कर रहे हैं और उन्हें अपनी जो समस्याएं हैं और जिस प्रकार से उनके साथ, अ, बीजेपी ने किया वो बताकर सहानुभूति प्राप्त करने की भी कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा बहुत उसका फैक्टर भी देखने को मिलता है, लेकिन mukesh sahani के लिए सबसे बड़ी समस्या यह है कि केवल अपने समुदाय में तो घूम लेते हैं, उन्हें संबोधित कर लेते हैं, लेकिन बड़े-बड़े जब मुद्दे होते हैं तो सड़कों पर उतरना शायद mukesh sahani नहीं जानते। mukesh sahani पिछली बार कब सड़क पर उतरकर युवाओं के लिए या बिहार की जनता के हित के लिए आंदोलन किए होंगे, शायद किसी को कुछ याद नहीं होगा। पप्पू यादव ने तो एक बार ये कहा भी था कि mukesh sahani के पास सब कुछ है, वो कभी सड़क पर नहीं उतरेंगे, और दिखता भी यही है। mukesh sahani राजनीति करना चाहते हैं, लेकिन केवल अपनी जाति के नाम पर, केवल अपने जाति के समुदाय के लोगों के नाम पर, लेकिन बिहार की जनता के हित के सवाल पर वो केवल बोलते हैं, सोशल मीडिया पर ट्वीट कर देते हैं, पोस्ट कर देते हैं, लेकिन सड़कों पर नहीं उतरते। बिहार में राजनीतिक पार्टियां जो खासकर छोटी-छोटी पार्टियां हैं, उनके लिए तो ये और ज़्यादा जरूरी है कि वो अपना दम सड़कों पर दिखाए और जनता के हित के लिए सवाल सरकार से करे। लेकिन mukesh sahani क्या करना चाहते हैं ये तो बेहतर वही जानते हैं, उनका आगे क्या होगा ये तो वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल सबसे बड़ी खबर हम आपको यही बता रहे हैं कि विधानसभा में तो mukesh sahani गौन हो ही गए थे, अब विधान परिषद में भी आज उनका आखिरी कार्यकाल का समय है और कल से अब विधान परिषद में भी वीआईपी पार्टी का कोई भी सदस्य आपको नजर नहीं आएगा। अब बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।